नमस्कार दोस्तों, Mamta ki rasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ गिलोय का काढ़ा। जैसा कि आपको पता ही है कि आज के टाइम में ये काढ़ा हमारे लिए कितना ज़रूरी है। आप इस काढ़े को रोज़ बनाइए और अपने परिवार को ज़रूर पिलाइए, बहुत ही फ़ायदेमंद है, इनके अनगिनत फ़ायदे हैं। मैं आगे अभी आपको वीडियो में बताऊंगी कि ये कितना फ़ायदेमंद है ये काढ़ा। तो चलिए इस रेसिपी को शुरू कर लेते हैं। मेरी ये वीडियो आपके लिए थोड़ी सी भी हेल्पफुल हो तो आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। यहाँ पे देखिए जो डंडी जैसा दिख रहा है आपको, ये है गिलोय। गिलोय एक बेल की तरह होती है और ये पेड़ों पे चढ़ी हुई होती है। इसके पत्ते बिल्कुल पान की तरह होते हैं। आपको ये ऊपर से सूखी सूखी सी डंडी दिख रही होगी, पर आप इसको थोड़ा सा रगड़ेंगे तो अंदर का जो इसके छिलका है वो ग्रीन होता है। और गिलोय थोड़ी सी ताज़ी हो, ग्रीन हो तो ज़्यादा अच्छी है। मैं इनके छिलकों को नहीं उठा हटा रही हूँ क्योंकि इसमें भी बहुत सारे गुण होते हैं। मैंने इसे बहुत अच्छे से वॉश कर लिया है और इस तरीके से छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। गिलोय शरीर में प्लेटलेट की कमी को दूर करती है। इसके यूज़ से, इसको पीने से प्लेटलेट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। ये जो डायबिटिक के पेशेंट हैं उनके लिए बहुत अच्छी है। शुगर को कंट्रोल रखती है, बीपी को कंट्रोल रखती है, immunity सिस्टम को बढ़ाती है। किसी भी तरह का बुखार हो, जुकाम हो, खांसी हो, इन सारी चीज़ों में गिलोय बहुत ही फ़ायदेमंद है। शरीर में किसी भी तरह की बीमारी हो, गिलोय बहुत ही फ़ायदा करती है। आप Giloy ka juice भी बना सकते हैं और आप चाहें तो गिलोय को कहीं से भी मंगा सकते हैं। आजकल तो गिलोय अमेजोन पे भी मिल रही है, आप इसे ऑनलाइन बुक करें, आपके घर में दे के जाएंगे। और नहीं तो पतंजलि से गिलोय का टैबलेट मंगा सकते हैं, उसे यूज़ कर सकते हैं। किसी भी तरह लें, ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। आज मैं इस गिलोय का काढ़ा बनाने वाली हूँ जो कि मैं रोज़ अपने घर में बना के पीती हूँ और ये आजकल के टाइम में तो बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे मैंने गिलोय को कट कर लिया है, इसे करती हूँ एक साइड में। आप चाहें तो सिर्फ गिलोय को ही पानी में उबाल के काढ़ा बना सकते हैं, पर थोड़ा सा उसे और भी अच्छा और बेहतर बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कच्ची हल्दी ली है। आपके पास कच्ची हल्दी नहीं है या फिर आसानी से नहीं मिल रही है तो आप जो हल्दी रोज़ मसालों में यूज़ करते हैं उसे भी इस काढ़े में यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास कच्ची हल्दी थी तो मैंने यहाँ पे कच्ची हल्दी ली है, बस एक इंच हल्दी का टुकड़ा लिया है। यहाँ पे मैंने अदरक लिया है और जैसा कि आपको पता है कि जुकाम, खांसी या फिर बदन दर्द में अदरक कितना फ़ायदेमंद है। और ये देखिए यहाँ पे मैंने तुलसी की पत्तियाँ ले ली हैं, इससे भी हमारे शरीर में बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। और अगर आप काढ़े को इसी तरीके से पी सकते हैं तो आप बिल्कुल बिना मीठा डाले इस काढ़े को पीजिए, पर ये थोड़ा सा कड़वा होता है इसलिए मैंने इसमें गुड़ का यूज़ किया है। आप चाहें तो गुड़ डालें या फिर शहद भी डाल सकते हैं, या फिर अगर आप चाहते हैं कि काढ़े को ऐसे ही पिया जाए और पी भी सकते हैं तो आप काढ़े को बिना गुड़ या बिना शहद के ही पी सकते हैं। तो ये देखिए जो गिलोय की डंडी है उसे हम इस तरीके से थोड़ा सा कूट लेते हैं ताकि ये थोड़ा सा इसका जो फ्लेवर है बहुत ही अच्छे से हमारे काढ़े में आए। तो ये देखिए इस तरीके से हमने कूट लिया है और ये बिल्कुल खुल चुकी है और जब हम इसे उबालेंगे काढ़े में तो इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा और इसके सारे फ़ायदे मिलेंगे हमें। तो मैं सारी गिलोय को इस तरीके से कूट लेती हूँ और बस हमने जो चार टुकड़े कट करके रखे थे वही मैं काढ़े में यूज़ करने वाली हूँ। बहुत ज़्यादा हमें यूज़ नहीं करना है। और यहाँ पे देखिए दो गिलास पानी मैंने लिया था और ये अच्छे से बॉयल हो रहा है। मैंने दो गिलास पानी लिया है और काढ़ा बनाने के बाद ये एक गिलास बच जाएगा। एक गिलास पानी हमारा काढ़ा उबालने में जल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए जो गिलोय हमने अच्छे से थोड़ा सा इसको कूट के रखा था उसे मैंने पानी में ऐड कर दिया है और इसे डालने के बाद दो मिनट तक मैंने ऐसे ही पकने दिया है और उसके बाद मैंने डाला है तुलसी के पत्ते। तो ये सारी जो हेल्दी चीज़ें हैं, आप इस तरीके से इस काढ़े को बनाइए, बहुत ही टेस्टी भी होगा और बहुत ही सेहत के लिए अच्छा भी होगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने तुलसी के पत्ते डाल दिए हैं और अब हम डाल देंगे अदरक। तो अदरक को भी हमने कूट लिया है और कूट के अदरक को भी काढ़े में यूज़ कर लिया है। और अब मैं क्या करूँगी कि हल्दी डाल दूँगी। तो हल्दी को भी मैंने कूट के अच्छे से डाल दिया है। अब इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से बॉयल करना है। लगभग 10 से 15 मिनट तक मैंने मीडियम फ्लेम पे काढ़े को अच्छे से बॉयल किया है। जब आप काढ़े को अच्छे से बॉयल करते हैं तो उसके फ़ायदे भी बहुत बढ़ जाते हैं। तो यहाँ पे हम काढ़े को अच्छे से बॉयल कर लेते हैं। यहाँ पे हमारा काढ़ा उबलते हुए 15 मिनट हो चुका है और ये आधा ही बचा है, आधा पानी जल चुका है। अब मैं डाल दूंगी इसमें गुड़। तो गुड़ को मैंने थोड़ा सा तोड़ लिया था और इसमें डाल दिया है। आप यहाँ पे चाहें तो यहीं पे काढ़े को छान सकते हैं, बिना गुड़ डाले भी काढ़े का यूज़ कर सकते हैं। गुड़ डालने के बाद भी मैंने काढ़े को दो मिनट तक अच्छे से पका लिया है ताकि जो हमने इसमें गुड़ का यूज़ किया है वो गुड़ अच्छे से काढ़े में घुल जाए। उसके बाद मैंने गैस की फ्लेम को बंद कर लिया था और ये देखिए यहाँ पे हम काढ़े को छान लेते हैं। आप चाहें तो एक बार काढ़ा बना के रख दें और दिन में दो या तीन बार भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए हमने काढ़े को छान लिया है। आप इस समय जो कोविड चल रहा है उससे बचना चाहते हैं और बुखार से बचना चाहते हैं तो आप इस काढ़े को ज़रूर बनाइएगा और अपने घर में ज़रूर यूज़ करिएगा। तो देखिए ये काढ़ा हमारा बनके तैयार है। आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपने काढ़ा कैसे बनाया और आपको कैसा लगा। ये काढ़ा थोड़ा सा कड़वा होता है पर सेहत के लिए बहुत ही अच्छा है। तो आज के कोविड के टाइम में आपको इस काढ़े को ज़रूर बनाना है और ज़रूर पीना है। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों एंड टेक केयर।